अभी आप सभी देख पा रहे होंगे कि इस फ़ोन के अंदर जो डीपी लगा हुआ है वो ये बंदा देख पा रहा है। और मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पे अपने फ़ोन के अंदर एक सेटिंग करूँगा और देखिएगा कि यहाँ पे ये बंदा, सिर्फ यही बंदा मेरा डीपी नहीं देख पाएगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे सेट कर दिया और देखिएगा कि इसके फ़ोन से तुरंत डीपी गायब। देख रहे हो ना दोस्तों, गायब हो गया डीपी। और अभी मैं आपको दूसरे फोन में दिखाता हूं कि इस फोन का जो डीपी है वो और दूसरे फोन में दिख रहा है। सिर्फ अभी मैंने सिर्फ यही बंदे को अपना डीपी छुपाया है। नीचे six two double zero six double two six double three यही नंबर यहाँ पे भी शो कर रहा है, लेकिन नीचे वाले फ़ोन में डीपी नहीं दिख रहा है, ऊपर वाले में डीपी दिख रहा है। अगर मैं चाहूँ तो इस फ़ोन के अंदर भी डीपी नहीं दिखा सकता हूं। यहाँ पे इसमें भी अभी डीपी दिख रहा है और मैं यहाँ पे क्या करता हूं कि अभी इसको भी अपना डीपी नहीं दिखाता हूं। ये देखिए मैंने नीचे यहाँ पे सेटिंग कर दिया, देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने कर दिया है और यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये देखिए गायब। देखिए दोस्तों ये मैंने ऊपर किया, दिख रहा है, अभी रिफ्रेश करने पर गायब हो गया। ये देखिए मैं प्रीव्यू करने जा रहा हूँ तो देखिए नहीं दिख रहा है। इस फ़ोन में भी डीपी नहीं दिख रहा है, इस फ़ोन में भी डीपी नहीं दिख रहा है। अब मैं चाहता हूं कि इस फ़ोन के अंदर डीपी दिखे लेकिन इस फ़ोन में डीपी ना दिखे, तो मैं यहां पे अपने WhatsApp के अंदर एक सेटिंग करूंगा और देखिएगा कि अब ये जो पहला वाला फ़ोन है इस फ़ोन में डीपी दिखेगा और उसमें डीपी नहीं दिखेगा। देखिए मैंने कर दिया, डीपी आ गया। अब मैं चाहता हूं कि जो मेरा पहला फ़ोन है एम आई ए वन जहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है उस फ़ोन में भी मेरा डीपी दिखे, तो यहाँ पे मैं एक सेटिंग करूँगा और देखिएगा कि उस फ़ोन से भी जो डीपी नहीं दिख रहा है वो अब दिखने लगेगा। तो ये मैंने कर दिया और देखिएगा तुरंत दिखने लगेगा। वाह, जो मैंने अभी आपको डीपी हाइड अनहाइड करके दिखाया वो अब WhatsApp में ही आ चुका है। अब आप किसी भी एक बंदे को, दो बंदे को, तीन बंदे को, पांच बंदे को अपना जो डीपी है वो नहीं दिखा सकते हो। मतलब आप चाहते हो कि मेरे मम्मी पापा मेरे डीपी देखें, लेकिन जो मेरा क्लोज फ्रेंड है, जो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, वो मेरा डीपी ना देखे। जो अननोन पर्सन है वो तो कतई ना मेरा डीपी देखे। तो आप ऐसा कर सकते हैं। अब आपकी WhatsApp के अंदर ऐसा ऑप्शन आ चुका है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि यार अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो दोस्तों, क्योंकि ऐसी वीडियो यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिलता है और वो सेटिंग अभी बीटा यूजर्स को मिला है। अभी मैं आपको अपने ऐप का वर्जन दिखा देता हूं। ये देखिए मैंने यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक किया, सेटिंग पे क्लिक किया, हेल्प में गया, ऐप इन्फो पे गया और देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं बीटा यूजर हूँ। ये जो फीचर मैं आपको अभी बता रहा हूँ ये अभी बीटा यूजर को मिला है और इस वर्जन वाले को मिला है। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखा दिया कि ये अभी बीटा यूजर में चल रहा है, लेकिन आप ये कैसे कर सकते हो, जब आपको ये फीचर मिलेगा और कहाँ मिलेगा, कैसे कर सकते हो, वो चीज़ तो आप जान लो। तो उसके लिए अगर मान लो कि आप इस बंदे को अपना डीपी नहीं दिखाना चाहते हो तो आप कैसे करोगे वो सेटिंग। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तीन डॉट पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक करना होगा, अकाउंट का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्रोफाइल फोटो, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक नया ऑप्शन अब देखने को मिलेगा। अभी अगर आप सभी अपने WhatsApp में ये चीज़ चेक करोगे तो आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे मेरे फ़ोन के अंदर अगर आप देखोगे तो मुझे यहाँ पे चार ऑप्शन दिख रहा है और यहाँ पे चौथा जो ऑप्शन है जो नया वाला आया है उस पे आपको क्लिक करना है। जो तीसरा ऑप्शन है उस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको उस बंदे का नाम सर्च कर लेना है जिसे आप सिर्फ अपना डीपी छुपाना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से रेड टिक कर देना है और यहाँ पे जो आपको ग्रीन टिक वाला बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अपडेट होते ही यहाँ से डीपी गायब हो जाएगा। अपडेट हो चुका है, देखिए वहां से डीपी गायब हो चुका है। अभी मैं आपको फिर से करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने गया और यहाँ पे मैं एक बार अभी आपको अनटिक करके दिखा देता हूँ। अनटिक कर दिया, अपडेट कर दिया, अपडेटिंग हो रहा है, आ जाएगा। एक सेकेंड का डिले होगा दोस्तों, लेकिन आपका जो डीपी है वहाँ पे शो हो चुका है। अब मैं आपको फिर से वहां से छुपा कर दिखाता हूं। उस बंदे को मैं अपना डीपी छुपाना चाहता हूं, वो बंदा मेरा डीपी ना दिखे, है ना। तो ये मैंने सर्च कर लिया, टिक कर दिया, यहाँ पे टिक कर दिया और देखिएगा कि उसके फ़ोन से मेरा जो डीपी है वो गायब हो चुका है। देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी के सामने है दोस्तों। ये अभी एक नया अपडेट आ चुका है और ये बहुत कम फ़ोन में आपको देखने को मिलेगा। तो आप सभी नीचे मुझे चेक करके बताना कि आपको ये फीचर मिला कि नहीं मिला।